गुड इवनिंग एवरीवन, नमस्कार। एक बार के लिए जरा देख ले लाइव आ गया कि नहीं, फिर हम सेशन को शुरुआत करते हैं बेटा। Yes my dear students, very very good evening to everyone. क्या हाल चाल है सभी बच्चों के? एक बार के लिए आ जाएं सारे बच्चे, एक बार के लिए जरा जुड़ जाएं, फिर हम अपने पास आज के सेशन की शुरुआत करेंगे जी। यस my dear students, हाँ जी आयुष बेटा हेलो, कैसे हैं आप? Good evening to everyone. मैं उम्मीद करता हूं सभी बच्चे बिल्कुल बढ़िया है, तंदुरुस्त है और सभी की तैयारी बहुत बढ़िया तरीके से चल रही है। रूपान जी बेटा हेलो, कैसे हैं आप? यस अभिषेक बेटा hello. So good evening to everyone, good evening. क्या हाल चाल है सभी स्टूडेंट्स के? और एकदम बढ़िया, मजे में, तैयारी बहुत अच्छे चल रही है। और अब तो खुशखबरी आ गई है, न्यूज आ गई है कि एग्जाम्स जो है वो दिसंबर में है। तो आज वो नोटिफिकेशन आ गई है जिसका हम सबको बेसब्री से इंतजार था कि कब से होंगे हमारे पेपर, कब से होंगे हमारे पेपर। तो लो, इंस्टीट्यूट ने आपको एक सवा महीना ऑलमोस्ट 35 टू 40 डेज और दे दिए बेटा तैयारी करने के लिए। सो अब तो हम जोरों शोरों से बेटा करने वाले हैं और कोई भी अपने पास किसी भी प्रकार का कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। हम किसी भी प्रकार का हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाले, हम अपने पास तैयारी को बहुत अच्छे से करने वाले हैं। सो हमारे पास यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ हूँ, आप लोगों के चैप्टर्स करा रहा हूँ एडवांस के, जो बच्चे ग्रुप वन वाले उनके लिए स्पेशल क्लास यूट्यूब सब चल रहा है, इवन जो प्लस बैचेज है वो भी चल रहा है। आपको किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट क्वेश्चन कुछ भी है, आप बेझिझक होके बेटा मेरे से पूछिए। गुड इवनिंग कंचन बेटा। सो, आप मेरे से वो सारी चीजें अपने डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हैं जो भी आपके किसी भी तरीके के हैं। और मैं एक सेशन भी आप लोगों के लिए लेने का सोच रहा हूं बेटा कल ऑन Unacademy पे बेटा स्पेशल क्लास के तौर पे। इन चार महीनों के अंदर काफी बच्चे बार बार बोल रहे हैं कि सर थोड़े दिन पहले आपने तीन महीने वाला सेशन लिया था, हमने वो सेशन अटेंड भी नहीं किया था, आप थोड़ा सा हमें अब चार महीने, अब तो एग्जैक्ट डेट आ गई है, तो आप हमें बता दीजिए कि उसमें तैयारी कैसे करनी है। तो मैं कल उसके लिए बेटा Unacademy पे स्पेशल जो क्लास है वो अपने तरफ से लेने की पूरी कोशिश करूंगा, वो होगी होगी आपकी तरफ से जो मैं लूंगा। कौर बेटा वेरी गुड इवनिंग, राधिका बेटा गुड इवनिंग। सो वो मैं क्लास आप लोगों के साथ लूंगा एंड वहां पे आप लोगों के साथ अब एग्जैक्ट टाइमलाइन क्या बात कर सकते हैं, कितने टाइम में फर्स्ट रिवीजन, कितने टाइम में सेकंड रिवीजन, और आप लोगों के जो भी प्रकार के कोई भी टाइप के डाउट होंगे, वीएम बेटा वेरी गुड इवनिंग, वो आप मेरे साथ आके बेटा डिस्कस कर सकते हैं। हाँ यस, इस बार वक्त मिला हम नहीं छोड़ेंगे। यस सर, स्ट्रेटेजी नीडेड। तो उसके लिए आपको सिर्फ बेटा एक काम करना है, Unacademy पे आपको मुझे फॉलो करना है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखा है ताकि आपको उसकी नोटिफिकेशन आ सके, वो तभी पॉसिबल है। तो आप लोग मेरे को स्पेशल क्लास में मैं आऊंगा, तो प्लीज आप बेटा, हाँ जी, तो उसके साथ मेरे साथ बेटा जुड़ना। यस बेटा राहुल बेटा, हम अपने पास स्ट्रेटेजी डिस्कस करेंगे। अभिषेक बेटा पूरे प्रॉपर तरीके से चैप्टर को समझेंगे, कहीं पे कोई भी प्रकार का कॉन्सेप्ट में मैं आपके साथ कमी नहीं रखूंगा। अगर आपने पहले की भी मेरे साथ क्लासेस लगाए तो उसमें मैंने बेटा पूरा किया। Yes good evening everyone, good evening. तो बेटा जो बच्चे मेरे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं, जरा मैं उनके साथ चार पांच मिनट उनके लूंगा, उससे भी कम ही लगेंगे इनफैक्ट। तो मैं आप लोगों को जरा अपने बारे में ऑल्सो अबाउट दी Unacademy बता देता हूं, फिर हम आज के सेशन को बेटा शुरू करेंगे। हाँ जी, सो बेटा मैं हूं आप लोगों का दोस्त और होस्ट सीए Nitin Goel. आज के सेशन में सभी बच्चों का स्वागत करता हूं। मैं Unacademy पे एजुकेटर हूं for CA inter accounts and advance accounts, और मुझे दस साल से ज्यादा सीए बने हो चुके हैं, more than seven years of teaching experience है बेटा। Then अगर अभी तक आप बच्चों ने Unacademy का टेलीग्राम ग्रुप जो है बेटा इंटरमीडिएट का ग्रुप टू ज्वाइन नहीं किया तो आप उसे कर सकते हैं बेटा, ताकि आप लोगों को सारे अपडेट्स मिल जाए। एट Unacademy बेटा दो प्रकार की बेटा सब्सक्रिप्शन रहती है। यस माय डियर स्टूडेंट, दो प्रकार की सब्सक्रिप्शन रहती है, एक आपके पास प्लस और एक आइकॉनिक। प्लस के अंदर माय डियर स्टूडेंट बेटा वन आवर का सेशन मेरा यहाँ पे होता है, वन आवर का बेटा सेशन होता है, डोंट वरी। सो अभी मैं सबके डाउट्स बेटा आपके क्लियर करूंगा, डोंट वरी डोंट वरी, मैं सबके डाउट्स क्लियर करता हूं। तो बेटा दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन होते हैं, प्लस और आइकॉनिक। प्लस के अंदर live classes, weekly test, structured courses, unlimited access रहता है। यहां पर बेटा नोट्स जो है बेटा आप लोगों को मिलते हैं इन दी पीडीएफ फॉर्म। यहाँ पे नोट्स दिए जाते हैं इन द पीडीएफ फॉर्म, तो आप अपने पास डाउनलोड करके प्रिंट निकाल सकते हैं। आइकॉनिक के अंदर personal guidance, test analysis, expert guidelines, study planner और साथ में नोट्स मिलते हैं बेटा प्रिंटेड फॉर्म में, स्टडी मटेरियल जो दिया जाता है बच्चों को, ठीक है। बैचेस बेटा सारे टीचर्स के चल रहे हैं, इवन मेरे भी बैचेस जो चल रहे हैं आप उसके अंदर आ सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को एक अलग लेवल पे लेके जा सकते हो उन बैचेस में अगर आप मेरे साथ आते हैं। अकाउंट्स का बेटा जो चल रहा है ग्रुप वन का फास्ट ट्रैक चल रहा है फॉर नवंबर, एंड एडवांस का बेटा रेगुलर बैच चल रहा है फॉर नवंबर स्टूडेंट्स, ठीक है। मई के लिए बैचेस अनाउंस हो जाएंगे, so don't worry about that also. आप लोग अगर प्लस आइकॉनिक की सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वहां पर मेरा कोड है बेटा सीए नितिन, जिसके बेस पे आप लोगों को क्या मिलेगा बेटा, ये कोड अप्लाई करने पे टेन परसेंट बेटा आप लोगों को ऑफ मिलना है, वो आप अपने पास मिल जाएगा। और साथ के साथ आपको ट्वेल्व मंथ्स की सब्सक्रिप्शन बेटा टू मंथ्स एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। तो आप जरूर अपने पास अगर लेते हैं तो अपने पास उस तरीके से अप्लाई करें। देन बेटा Unacademy का combat scholarship test every every Sunday होता है, तो वो हर संडे को बारह बजे बेटा होता है। वहां पे स्कॉलरशिप दी जाती है बच्चों को अप्रोक्सीमेटली अप टू वन करोड़ तक की। वहां पे आप मेरा कोड जो है सीए नितिन का इस्तेमाल करके उसमें बस अपीयर करना है अपने टेस्ट में और अपने आप जाइए, अपनी टेस्ट करें अपने आप को कि आपको कितना आता है। फोर्टी क्वेश्चन सिक्सटी मिनट्स के अंदर कुछ टाइम से रहते हैं। यहाँ पे रैंक वाइज बेटा यहाँ पे लिखा हुआ है, फर्स्ट थ्री वालों को वन ईयर की प्रो के सब्सक्रिप्शन फ्री है, four to ten, eleven to fifty, fifty one to two hundred, वो रैंक बेस आप लोगों को बेनिफिट्स दिए जाते हैं बेटा। तो मैं हमेशा बोलता हूँ आप जीतोगे नहीं सीखोगे तो जरूर ना, तो जरूर जाइए बेटा, जरूर जाइए वहां पे, ठीक है। देन तो यहाँ पर आपके पास combo offers are also there for foundation and intermediate, वो ट्वेल्व प्लस टू मंथ्स रहता है। एंड आप सभी बच्चों ने अगर अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया है तो आप बेटा Unacademy मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है ताकि आपको मेरी सारी क्लासेस के बारे में अपडेट्स मिल जाएं। सो आइए बेटा हम आज के सेशन की अब शुरुआत करते हैं। क्या आप बच्चे सभी तैयार हैं? सो मैं एक बार के लिए देख लेता हूं किसी बच्चे का कोई स्पेसिफिक डाउट है तो। यस माय डियर स्टूडेंट, किसी का कोई भी डाउट है? यस पुनंजय बेटा, आज क्लास सेवन ओ क्लॉक थी, किसी वजह से वैसे क्लास का टाइम हमने सेवन थर्टी रखा हुआ है। सर प्लीज एक क्वेश्चन का आंसर दे दो। नेहा बेटा पूछो आपका क्या है। Amalgamation in the nature of purchase and absorption में क्या डिफरेंस होता है सर प्लीज बता दो, I am very confuse. बेटा नेचर ऑफ परचेज और अब्जॉर्प्शन का नहीं है, नेचर ऑफ परचेज और नेचर ऑफ मर्जर की बात होती है बेटा, वहां पे डिफरेंस बेटा आपके पास आता है। परचेज और मर्जर में वहां कंडीशंस थी जो सिखाई थी, पांच कंडीशंस थी, प्रैक्टिकल क्वेश्चन में तीन जर्नी लगती है, तो वो आपके पास कंडीशंस है जिनको हम फॉलो करते हैं बेटा, ठीक है ना। तो उसके हिसाब से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में फर्क पड़ता है in the books of purchasing company and in the books of the आपके पास जो है उसमें अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में, ओल्ड कंपनी में तो फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना बेटा। सो आई माय डियर स्टूडेंट्स, क्या आप सभी तैयार है आज के सेशन के लिए? आ जाइए। क्या आप सभी तैयार है आज के सेशन के लिए? यस सर, हम सभी तैयार बैठे। तो बेटा हमारा जो चैप्टर आज का आ रहा है, हमारा जो चैप्टर आज का आ रहा है वो बहुत ही आसान चैप्टर्स में से एक है, जो कि आपके पास आ रहा है बेटा Internal Reconstruction. सर हमारे सिलेबस के क्या सारे चैप्टर्स आसान हैं? यस बेटा, आपके सिलेबस के सारे चैप्टर्स आसान हैं। ये सिर्फ आपके परसेप्शन पे आता है कि आप उसको किस तरीके से तैयार करने वाले हैं, ठीक है। सो, हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज है चैप्टर की बारीकी को समझना, उसका रेलिवेंस समझना। अब बेटा यहां पर होने क्या जा रहा है, हमने amalgamation का चैप्टर किया था, वहां मैंने फर्स्ट डे बताया था समथिंग अबाउट एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। यहां मैं इंटरनल की बात बेटा कर रहा हूं, जहां मैं इंटरनल की बात कर रहा हूं बेटा आपके पास, तो होने क्या जा रहा है हमारे पास, मान लीजिए बेटा एक कंपनी है एक्स लिमिटेड, उसको बहुत भारी मात्रा में बेटा लॉसेज हो रहे हैं, उसको दो तीन साल हो चुके लॉसेज होते हुए, और वो बंद होने की कगार पे बैठी है, वो अपने आप को रिवाइव करना चाहती है, बहुत भारी मात्रा में उसे नुकसान हो रहे है। चैप्टर के मकसद को समझना बेटा पहले, फिर तो मैं आपको चीजें अकाउंटिंग तो सिखाई दूंगा। हमारा चैप्टर का मेन मकसद क्या है वो प्लीज समझने की कोशिश करना। हमारी कंपनी को मान लीजिए बहुत भारी मात्रा में नुकसान हो रहे हैं, लॉसेज हो रहे हैं, और कंपनी बंद होने की कगार पे है। अब इसमें एक ऑप्शन तो होता है जो हमने एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन amalgamation के अंदर बात करी कि वो कंपनी दूसरी एक बड़ी कंपनी के पास जाएगी और कहेगी जी हमें खरीद लीजिए, हम ये बिजनेस को नहीं चला सकते, ले लो हमारे एसेट लायबिलिटी, जो हमें पैसे देने शेयर देने देके खत्म करो जी। सो वो तरीका एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन का। आप बंद हो गए और आपको एक अच्छी कंपनी ने, बड़ी कंपनी ने खरीद लिया, टेक ओवर कर लिया। एक दूसरी चीज जो हम यहां पे सीखने वाले हैं वो हम बात करेंगे something from internal point of view, internal point of view. और यहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज है कि कंपनी लिक्विडेट नहीं होगी बेटा, बंद नहीं होगी।
कंपनी अपने आप हिम्मत कर रही है अपने आप को रिवाइव करने के लिए। यस बेटा, मल्होत्रा बेटा, बजाज बेटा, सारा कुछ होगा, डोंट वरी, ठीक है। सो कंपनी जो है अपने पास जो है लिक्विडेट यहाँ पे नहीं होगी, वो अपने पास जो है अपने आप को रिवाइव खुद करना चाहती है, खड़े होना चाहती है। सो बेटा इस चैप्टर का अपने पास जो है एक तरीके से मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूं स्मॉल। ये बैलेंस शीट दे रहा हूं बेटा ऑफ एक्स लिमिटेड, मान लीजिए मैं टी शेप में बना रहा हूं, वैसे तो बैलेंस शीट आपकी शेड्यूल थ्री में बनती है। मैं एक थोड़ा सा सिर्फ आपको इंडिकेशन दूंगा कि चैप्टर में हम करने क्या जा रहे हैं, उसके नजरिए से आपको चैप्टर का मकसद समझ आ जाएगा। बेटा इधर होती है लायबिलिटी साइड, टी शेप में दिखा रहा हूं सिर्फ समझाने के लिए, वैसे बैलेंस शीट हमेशा शेड्यूल थ्री के फॉर्मेट के हिसाब से बनती है बेटा। तो यहाँ पे आपके पास जो है मान लीजिए पीपीई टेंजिबल एसेट्स आपको दे रखे हैं इन लैक्स है बेटा value, let say this is thirty lakhs, let say जो करंट एसेट्स है बेटा वो हमारे पास है ट्वेंटी लैक्स, पीएनएल का डेबिट बैलेंस है बेटा लॉस, और let say that is ten lakh. इधर हमारे पास बेटा इक्विटी शेयर कैपिटल है ट्वेंटी की, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है बेटा फिफ्टीन के, डिबेंचर्स दे रखे हैं फिफ्टीन के, और क्रेडिटर्स भी दे रखे हैं बेटा टेन के। अब हमारा टोटल तो बेटा पूरा सिक्सटी बन रहा है दोनों साइड का, सिक्सटी लैक्स, यस सर। अब हम बेटा करने क्या जा रहे हैं इस चैप्टर में बेटा प्लीज समझेंगे। हाँ यस बेटा, तो हम अपने पास चैप्टर के अंदर समझने क्या जा रहे हैं। देखिए कंपनी को बहुत भारी मात्रा में हो रहे हैं नुकसान, लॉसेस दिख रहे हैं, डेबिट बैलेंस है तो लॉसेस है दस लाख के अब तक हो चुके हैं इन लैक्स से बेटा वैल्यूज। आप कहेंगे तीस बीस तो सर कोई वैल्यू ही नहीं देखने को लग रही, चलो लाखों लगा दिया, करोड़ों लगा दूंगा तो थोड़ी अहम हो जाएगी वैल्यू, इंपॉर्टेंट बन जाएगी, ठीक है। तो अब यहां पर क्या हो रहा है बेटा समझिए बात को, होने क्या जा रहा है, हमारे को लॉसेज हो रहे हैं बहुत भारी मात्रा में, हम इन लॉसेज को अपनी बैलेंस शीट से हटाना चाहते हैं, हम इन लॉसेज को अपनी बैलेंस शीट से खत्म करना चाहते हैं। हमारी कंपनी की उतनी आज की नेटवर्थ है ही नहीं, हमारे एसेट्स भी हो सकते हैं ओवर वैल्यूड दिख रहे हो, तो हम अपनी पोजीशन को ठीक करना चाहते हैं। और मैं इसी तरीके से अगर चलता रहूंगा फिर तो बेटा बिजनेस वैसे ही बंद हो रहा है। तो मैं हिम्मत कर रहा हूं, इट इज लाइक कि हम बिल्कुल अपने पास बिखर चुके हैं, अब हम फिर से अपने आप को रिवाइव करने की सोच रहे, खड़े होना चाहते हैं, फिर से जंग लड़ना चाहते हैं। तो यहां पर मैं कहता हूं कि मैंने लॉसेस को बेटा खत्म करना है, तो मैं अगर बोलूं बेटा मैंने लॉसेस को खत्म करके टेन को काट दिया, तो बेटा टोटल भी तो फिफ्टी हो गया, बैलेंस शीट तो टैली नहीं हुई ना। आप लॉसेस को ऐसे थोड़ा ना खत्म कर दोगे एकदम से, आपने लॉसेस दिखाने बंद कर दिया, ऐसे थोड़ा ना हो जाएगा। आप चाहते हो लॉसेस को खत्म करना, ऐसे थोड़ा ना हो जाएगा। अब यहां पे क्या होता है, एक प्रॉपर पूरी बेटा आपके पास क्या बनती है, प्रॉपर पूरी एक स्कीम बनाई जाती है।
जिस स्कीम के अंदर प्रॉपर ये डिसाइड होता है कि जो नुकसान हमने करने हैं, अब हम करने क्या जा रहे हैं, जो हमारे शेयर होल्डर्स हैं, जो हमारे आउटसाइडर्स हैं in terms of the debenture holders, creditors, हम सबसे रिक्वेस्ट करते हैं, सबसे कहा जाता है कि सारे लोग जो है वो थोड़ा थोड़ा अपना क्लेम छोड़ो, उन्होंने जो बिजनेस के अंदर पैसा डाला हुआ है उसे भूल जाओ कि उन्होंने बिजनेस में पैसा कभी डाला था। सर ऐसा क्यों, ऐसे कोई भूल सकता है? बेटा जिस हालत से, जिस नौबत से इस समय कंपनी चल रही है, बंद हो जाएगी, वैसे किसी को कुछ नहीं मिलना, ठीक है, वैसे ही शायद किसी को कुछ ना मिल पाए। तो अभी एक होप है, एक रिवाइवल की बात हो रही है कि नए सिरे से काम शुरू करेंगे एक बार के लिए लॉसेस को खत्म करके। तो वहां पे सबसे कहा जा रहा है थोड़ा थोड़ा अपना क्लेम भूलो। तो हमने क्या बोला, ऐसा करो यार कि ना अपने पास इक्विटी वालों को बोला तुम अपने जो है फोर से तुम अपना नुकसान अपना भूल जाओ, इनको बोला तीन से तुम भूल जाओ, दो से इनको बोला एक लाख, इनको बोला भूल जाओ। तो रिवाइज वैल्यूज क्या आएगी बेटा, रिवाइज वैल्यूज आएगी इनकी सिक्सटीन, इनकी आएगी सिक्सटीन, इनकी आएगी ट्वेल्व, इनकी आएगी थर्टीन, इनकी आएगी नाइन। आप चेक कर सकते हैं आपके पास टोटल बन जाएगा फिफ्टी। सबसे क्या बोला गया, थोड़ा थोड़ा सारे लोग अपना क्लेम भूलेंगे, थोड़ा थोड़ा सारे लोग अपना क्लेम भूलेंगे, जिससे कि हम लॉसेस को क्या करेंगे बेटा, अपने खत्म करने की बात करें। जो मेन पर्पस है, देखो बारीकियों में अभी चले जाएंगे, बारीकियों में अभी चले जाएंगे, पर सर ये कोई भी कंपनी अपनी मर्जी से कभी भी कर सकती है, ऐसे तो किसी को लॉसेज आए, लॉसेज को झटका से अपने पास खत्म कर दिए, नहीं बेटा। Internal Reconstruction के लिए बेटा, Internal Reconstruction के लिए my dear student आपके पास प्रॉपर, जैसे मैंने बोला, एक प्रॉपर आपके पास बेटा स्कीम बनाई जाती है, प्रॉपर आपके पास स्कीम बनाई जाती है और ये स्कीम कोर्ट के सामने पेश होती है और कोर्ट इसको अप्रूव करता है बेटा, कोर्ट इसको अप्रूव करता है कि हम जो लॉसेज अपने खत्म करने जा रहे हैं, हम अपने एसेट्स को सही वैल्यू पे लेके आने की बात कर रहे हैं, हो सकता है कम या ज्यादा जो भी है, हम जो ये रिवाइवल के बारे में सोच रहे हैं, पूरी स्कीम बनेगी, लोगों का कंसेंट होगा, इन लोगों का जितने लोग उसमें जुड़े हुए हैं इन लोगों का कंसेंट लिया जाएगा, उसके बाद स्कीम पेश होगी बेटा कोर्ट के सामने और वो उन्हें अप्रूव करेगा। जब तक स्कीम अप्रूव नहीं हो सकती कंपनी कुछ अपनी मर्जी से नहीं कर सकती बेटा। तो ये हमारे लिए जरूरी है कि ये स्कीम जो बन रही है, देखो हमने करनी तो मुनीमगिरी है, हमारा काम अकाउंटिंग का है, पर मेन मकसद है बेटा इस चीज को समझना स्कीम को लेके। तो हमारा मेन चैप्टर का मतलब क्या है कि कंपनी जो है बहुत बुरे दौर से जनरली गुजर रही है, वो अपने आप को रिवाइव करने के बारे में सोच रही है इंटरनली, ताकि वो बंद ना हो जाए। तो उससे बचने के लिए वो एक आखिरी अपना जो एक तरीका कर रही है जहां पे वो अपने लॉसेस को खत्म करने के लिए एक स्कीम लेके आ रही है जिसमें सबसे कहा जा रहा है थोड़ा थोड़ा अपना क्लेम भूलो। सो वो हमने बेटा धीरे धीरे चैप्टर के अंदर इन चीजों को, बारीकियों को समझना है, ठीक है ना। अब यहां पर क्या चीज होती है बेटा, जैसे मैंने आपको कहा Internal Reconstruction हमारे चैप्टर का नाम है।
रिकंस्ट्रक्शन क्या होता है? ये एक प्रोसेस है जिसके थ्रू कंपनी के अफेयर्स को रीऑर्गेनाइज करा जाता है by revaluation of assets, reassessment of liabilities and by writing off the losses. Main मकसद क्या है? लॉसेस को राइट ऑफ करना by reducing the paid up value of the shares या राइट्स वगैरह डिफरेंट क्लास ऑफ शेयर्स उनको अपने पास चेंज करके। हमारा मेन मकसद है लॉसेस को अपने पास राइट ऑफ करना, ठीक है। देन सच अ प्रोसेस को इंटरनल बोलते हैं क्योंकि इसमें लिक्विडेशन नहीं होती। मेन चीज ही यही है, चैप्टर का नाम लिक्विडेशन। बेसिकली आपके पास क्या है, इंटरनल क्यों है? क्योंकि कंपनी लिक्विडेट नहीं होगी और कोई न्यू कंपनी नहीं बनेगी। अपने आप अपने पैर पे खड़े होने की बात हो रही है बेटा। यहाँ पर हम लोग अपने आप तरीके से स्कीम पास करेंगे और करेंगे। तो यहाँ पे प्रोसेस क्या रहता है, बच्चे ना अकाउंटिंग सीख जाते हैं, उन्हें यही नहीं पता रहता प्रोसेस क्या होता है। बेटा सबसे पहले जो होता है, इसको मैंने क्रक्स में लिखा हुआ है, सबसे पहले बनती है बेटा स्कीम। इस स्कीम को अप्रूव करा जाता है by the concern parties. Concern parties कौन? शेयर होल्डर्स एंड आउटसाइडर्स जो आपके पास है। स्कीम को सैंक्शन करती है बेटा कोर्ट, और फिर स्कीम की इंप्लीमेंटेशन होती है। जहां हम किताबों में क्या करेंगे, अब उसके बेस पे अकाउंटिंग करेंगे, एंट्रीज डालेंगे, लॉसेस को राइट ऑफ करेंगे और फिर उसके बेस पे रिवाइज वैल्यू बैलेंस शीट में अपीयर कर जाएगी। अब आपका काम क्या है एज एन अकाउंटेंट? आपका काम क्या है? आप है मुनीमगिरी वाला काम करते हैं, हम लोग अकाउंटिंग का काम करते हैं। हमारा रोल आता है बेटा इस केस में, हमने यहाँ पे आके अकाउंटिंग का काम सीखना है कि अकाउंटिंग कैसे करी जाती है। हमारे क्वेश्चन में लिखा ही होगा स्कीम तो कोर्ट ने सैंक्शन कर दी, पर यह पता होना चाहिए अपनी मर्जी से कुछ नहीं हो रहा, कोर्ट स्कीम को सैंक्शन करता है बेटा। जो ओवरऑल मैंने आपसे स्कीम की बात करी है, कोर्ट पूरी स्कीम को क्या करेगा बेटा, सैंक्शन करता है। क्या ये बात मेरी समझ आई है? क्या ये मेरी बात समझ आई है अब तक जो मैंने बताई आपको? हाँ जी, फटाफट बताएंगे। फिर हमने इसके बाद बेटा अपने पास अलग अलग तरीके से अब यहाँ पे एंट्रीज की बात करनी है, एंट्री सीखनी है कि कैसे अकाउंटिंग बेटा होती है, कैसे अकाउंटिंग करी जाती है। तो अकाउंटिंग बेटा कैसे होती है यहाँ पर समझेंगे मेरे साथ। बेटा अकाउंटिंग कैसे होती है, आप याद करिए वो पार्टनरशिप के दिन जब प्लस टू के आपके थे, आपको सारे इंक्रीज डिक्रीज एक अकाउंट में डलवा देते थे। कौन सा होता था वो अकाउंट? सर रिवैल्यूएशन अकाउंट। जब बंद होती है फर्म या इवन कंपनी भी, हमने amalgamation में सीखा था, हम बनाते थे रियलाइजेशन अकाउंट। कोई भी एक्टिविटी के लिए जो भी उसके सारे फायदे नुकसान है उस एक्टिविटी के लिए एक अकाउंट खोल देते हैं। अब यहां पे भी सिमिलर तरीके से हम अपने पास जो ये एक्टिविटी कैरी आउट बेटा करने जा रहे हैं, ये एक्टिविटी जो हम कैरी आउट करेंगे, इस एक्टिविटी में हम भी यही काम करेंगे कि हम जो भी सारे फायदे नुकसान इस एक्टिविटी के अंदर हो रहे हैं, हम उसे एक अकाउंट में ले जाएंगे, हम उसे एक अकाउंट में ले जाएंगे और उस अकाउंट का नाम है बेटा कैपिटल रिडक्शन अकाउंट, या इसको एक और नाम बोलते बेटा Reconstruction अकाउंट।
कैपिटल रिडक्शन अकाउंट या फिर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट, बेटा हम इसमें से दोनों में से कोई भी बोल सकते हैं। ज्यादा प्रेफरेबली जो बच्चे यूज करते हैं, इंस्टीट्यूट भी यूज करता है, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट बोल देता है, पर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड अगर क्वेश्चन साइलेंट है, किसी नाम नहीं ले रहा, तो आप जो मर्जी करो, बट अगर क्वेश्चन किसी का नाम ले देता है तो प्रेफरेबल है उसको इस्तेमाल कर लीजिए। बट बहुत पॉपुलरली जो चलता है, मोस्ट पॉपुलरली जो चलता है, वो कैपिटल रिडक्शन ज्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। तो आपके अब इस स्कीम के अंदर जितने भी फायदे, जितने भी नुकसान हैं, वो सारे इस अकाउंट में ही आप डालेंगे, वो सारे इस अकाउंट में ही डालेंगे। ठीक है सर, ये बात हमें समझ आ गई। हाँ, सिमिलर टू रियलाइजेशन मत बोलना बेटा, क्योंकि रियलाइजेशन में आप एसेट्स की पूरी वैल्यू ट्रांसफर करके बेचते हैं। Consider is similar to revaluation, जहां सिर्फ फायदे नुकसान रिकॉर्ड हो रहे हैं। अल्टीमेटली रियलाइजेशन वो आ रहा है, रियलाइजेशन पर बनता कब है? जब आपके पास एक तरीके से बंद होना है। ये अभी बंद नहीं हो रही हमारी कंपनी, हम तो रिवाइवल कर रहे हैं, तो कंपनी बाद में रहेगी। तो ऐसा नहीं हम सारी चीजों को पहले ट्रांसफर कर देंगे बुक वैल्यू पे, ठीक है बात। तो रियलाइजेशन से मत करो, रिवैल्यूएशन से कंपेयर कर ले, फिर भी बात समझ आ जाती है, ठीक है। तो आपके पास जब भी कोई एसेट की वैल्यू कम या ज्यादा होगी बेटा, कभी भी कोई एसेट की वैल्यू इंक्रीज होनी है या डिक्रीज होनी है, तो क्या करेंगे? इंक्रीज में क्या करो बेटा? सर इंक्रीज का मतलब क्या होता है? सर इंक्रीज का मतलब होता है कि अगर प्लांट एंड मशीनरी मान लो एक लाख की दिख रही है और उसकी आज की वैल्यू वन लाख थर्टी थाउजेंड है, तो कितने से बढ़ाओगे? सर थर्टी थाउजेंड से बढ़ाएंगे, थर्टी थाउजेंड से बढ़ाएंगे। तो उस केस में एंट्री क्या डालेंगे? <coughs> एंट्री डालेंगे एसेट अकाउंट को बढ़ाने के लिए डेबिट, और फायदा कहां ले जाएंगे? कैपिटल रिडक्शन अकाउंट में, जैसे अब तक रिवैल्यूएशन बोलते थे। तो एंट्री क्या बोलोगे? Asset account debit to capital reduction account. जितने से बेटा इंक्रीज करना है, जितने से बेटा इंक्रीज करना है, बढ़ाने के लिए एसेट को डेबिट, कम करने के लिए एसेट को क्रेडिट, क्योंकि एसेट का डेबिट बैलेंस होता है। और सिमिलर तरीके से बेटा अगर कम करना है, वन लाख से मान लो एट्टी पे लेके आना है, तो ट्वेंटी से कम करना है, तो ट्वेंटी से एंट्री क्या डाल देंगे अब? Sir capital reduction to asset, simply to say. Sir ये चैप्टर बहुत आसान है। बिल्कुल बेटा, ये चैप्टर तो सबसे आसान चैप्टरों में से एक है ऑनेस्टली। तो asset to capital reduction, capital reduction to asset. देखो एसेट बढ़ रहा है तो फायदा, फायदा क्रेडिट हो गया कैपिटल रिडक्शन में, एसेट कम हो रहा है तो नुकसान, कैपिटल रिडक्शन को डेबिट कर दिया, जैसे मर्जी समझिए, दोनों वेज आसान है। फिर लायबिलिटी में इंक्रीज या डिक्रीज, लायबिलिटी में, अब लायबिलिटी का बढ़ना नुकसान हो गया, और लायबिलिटी का होता है बेटा क्रेडिट बैलेंस, तो बढ़ाने के लिए और क्रेडिट करना पड़ेगा, और नुकसान को डेबिट कर दिया कैपिटल रिडक्शन में, तो कैपिटल रिडक्शन टू लायबिलिटी।
Capital reduction to liability, बढ़ाने के लिए क्रेडिट। और अगर बेटा कम करना है, कम करना है तो क्या करेंगे सर? कम करने के लिए लायबिलिटी को करना पड़ेगा डेबिट, क्योंकि उसका होता है क्रेडिट बैलेंस, कम करने के लिए डेबिट। और कैपिटल रिडक्शन को क्रेडिट करेंगे क्योंकि फायदा है, फायदा है, तो लायबिलिटी टू कैपिटल रिडक्शन। ये है बिल्कुल आसान वाली चीजें, ये तो आप रिवैल्यूएशन वगैरह में भी अपने पास नॉर्मल तरीके से बेटा करते हो, नॉर्मल तरीके से भी करते हो। सो ये हमारे पास है बिल्कुल आसान वाली बात। ठीक है सर, ये बात समझ आ गई। आगे इस स्कीम के अंदर जो भी खर्चा पे किया सर, किसी भी एक्टिविटी का जो भी खर्चा पे किया जाता है हम उसके लिए जो अकाउंट बनाते हैं हम उसी में डाल देते हैं, जैसे रियलाइजेशन में करते हैं। तो इस एक्टिविटी के अंदर भी जो खर्चा हो रहा है वो किस अकाउंट में डल जाएगा सर? सिंपल सी बात है, इस एक्टिविटी की सारी चीजें कैपिटल रिडक्शन में जा रही है तो खर्चा भी तो वहीं डल जाएगा। तो एंट्री क्या बनेगी बेटा पेमेंट के समय? Sir capital reduction to bank, खर्चा पे किया तो खर्चा डेबिट हो गया कैपिटल रिडक्शन में, और आपके पास पेमेंट करी तो बैंक बैलेंस हो गया बेटा कम, कैपिटल रिडक्शन टू बैंक, बात खत्म। कितना आसान पॉइंट था। यस सर, कितना आसान पॉइंट था। अगला आता है बेटा, अगला आता है, गुड इवनिंग गर्वित बेटा, good evening. Settlement of contingent liability. What is a contingent liability? Sir जो अभी एक्चुअल लायबिलिटी नहीं है, एक्चुअल लायबिलिटी नहीं है, पर जो अराइज हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, बट वो रिकॉर्डेड नहीं है, मेरी किताब में दिख नहीं रही कि दिख नहीं रही। अब जब मैं उसको सेटल कर रहा हूं, मैं उसको पे कर रहा हूं, एग्जाम्पल के तौर पे जैसे प्रेफरेंस डिविडेंड इन एरियर्स, पिछले तीन सालों का प्रेफरेंस डिविडेंड पड़ा है बेटा जो शेयर होल्डर्स को देना है प्रेफरेंस वालों को, या मेरी कोई कैपिटल कमिटमेंट है जिसको मैं सेटल कर रहा हूं आज। सो, यहां पर अगर मैं बेटा बात करूं कि मेरे को अगर कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी को सेटल करना है तो क्या मेरे लिए फायदा है कि नुकसान है? सीधा बताओ, क्या फायदा है कि नुकसान है? सर ये हमारे लिए नुकसान है, क्योंकि जो दिख नहीं रहा अगर उसको आज पे करना पड़ रहा है तो मेरे लिए नुकसान है। अब सवाल ये उठता है, अगर आप क्रेडिटर जो दिख रहे होते किताब में बेटा, अगर आप उसे पे करते हो ना तो आप एंट्री डालते हो क्रेडिटर टू बैंक, क्योंकि क्रेडिटर दिख रहे हैं, क्रेडिट बैलेंस किताब में दिख रहा है, तो आप रिकॉर्डेड लायबिलिटी को पे कर रहे हो। पर यहां रिकॉर्डेड लायबिलिटी नहीं है, अनरिकॉर्डेड है, तो it's a pure loss for you. तो हम सीधा क्या बोलेंगे, आप लायबिलिटी टू बैंक नहीं बोल सकते, आप क्या कहेंगे, आप बोलेंगे बेटा, आप क्या करेंगे, आप करेंगे एंट्री डालेंगे कैपिटल रिडक्शन, अगर पे कर रहे हो, अगर पे कर रहे हो तो कैपिटल रिडक्शन टू बैंक।
अगर आपने पैसा दिया। पर अगर आपने शेयर्स दिए, मान लो कई बार किसी लायबिलिटी को सेटल करने के लिए शेयर दे सकते हो टू शेयर कैपिटल, मतलब जिस भी तरीके से सेटल किया, पे किया, हाँ जी, तो, तो आपके पास क्या एंट्री आएगी? Capital reduction to bank to share capital. भाई आपने पे किया और ये आपके लिए नुकसान है। सर लायबिलिटी क्यों नहीं डेबिट किया? बेटा वो रिकॉर्डेड है ही नहीं, रिकॉर्डेड। या तो आप बेटा पहले रिकॉर्ड करो, तो आप रिकॉर्ड करोगे तो एंट्री क्या डालोगे? सर हम जब पहले रिकॉर्ड करेंगे ना लायबिलिटी को तो हम एंट्री डालेंगे, नुकसान तो तब भी है, तो कैपिटल रिडक्शन टू लायबिलिटी। मान लो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं क्योंकि क्रिएट कर रहे हैं, तो फिर जब हम पे करेंगे तो एंट्री डालेंगे liability to bank. Thanks a lot Neeraj बेटा, यस। तो अब मैं इन दोनों को अगर इकट्ठा कर दूं तो क्या ही एंट्री बनी sir? Capital reduction to bank. भाई वो दिख थोड़ी ना रही है, रिकॉर्डेड थोड़ी ना, रिकॉर्डेड को थोड़ा ना पे कर रहे हो, अनरिकॉर्डेड को पे कर रहे हो। और अगर बेटा वेव हो जाए, सर वेव का मतलब क्या होता है बेटा? वेव का मतलब होता है छुटकारा पाना, अब नहीं देने, जो दिख भी नहीं रहा और देना भी नहीं उसका क्या करूं? प्रेफरेंस डिविडेंड देना था, शेयर होल्डर्स के साथ बात होगी, नहीं देना, दे हैव सेटल्ड कि हमने नहीं देना उनको। अब ये दिख भी नहीं रहा और देना भी नहीं, तो क्या किताबों में कुछ करोगे? आप कह सकते हो मेरे फायदा है, कैसा फायदा? दिख थोड़ी ना रहा था। जब दिख ही नहीं रहा तो आपके पास कोई एंट्री थोड़ी ना आएगी बेटा उसके वेवर पे, तो नो एंट्री, बिल्कुल सही बात बेटा, नो एंट्री। जो चीज दिख ही नहीं रही, अगर वो चीज आपके पास वेव हो गई तो उसकी कोई एंट्री नहीं आएगी माय डियर स्टूडेंट, उसकी एंट्री कैसे आ जाएगी? क्या बात समझे ये वाली मेरी? क्या बात समझे मेरी ये वाली? यस सर, ये बात हमें समझ आ गई, इसकी कोई एंट्री नहीं आएगी। अब इसके बाद मेन चीज आती है बेटा, मैंने क्या बोला था, हमारा मेन चैप्टर का मकसद क्या है? सर हमारा मेन चैप्टर का मकसद है कि लॉसेस को राइट ऑफ करना ना। Losses can be PNL debit balance, it can be any kind of revenue expenditure जो अभी तक राइट ऑफ नहीं करे, वो भी तो दिख रहे हैं, जिन्हें हम डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बोल देते हैं, underwriting commission, discount on issue of debenture, advertisement suspense. अगर ऐसी भी चीजें दिख रही है तो मेन बेटा मेरा मकसद है स्कीम का इनको राइट ऑफ करना, मेन मकसद ही यही है। तो जो भी आपके पास लॉसेज या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर दिख रहे हैं उन अमाउंट को राइट ऑफ कर देना चाहिए, क्वेश्चन बोले या ना बोले। कई बार क्वेश्चन बोल ही देगा राइट ऑफ कर दो, कई बार क्वेश्चन साइलेंट होगा, तो उस केस के अंदर भी राइट ऑफ बेटा करना है। तो एग्जांपल्स क्या, like underwriting commission, discount on issue of debenture, preliminary expense, advertisement suspense, these are all losses. ये नुकसान वाली चीजें हैं, इन नुकसान वाली जो आइटम्स है उन सबको राइट ऑफ कर देना है। और एंट्री क्या बनेगी बेटा? एंट्री आपके पास बनेगी राइट ऑफ करने के लिए कैपिटल रिडक्शन टू, क्योंकि इनका होता है डेबिट बैलेंस, तो इनको राइट ऑफ करने के लिए क्या करना पड़ेगा सर? क्रेडिट करना पड़ेगा। तो to PNL, to deferred revenue expenditure.
इन लॉसेस को हम क्या कर देंगे बेटा, राइट ऑफ कर देंगे। तो जब राइट ऑफ करेंगे तो क्या डालेंगे, हाँ फॉर पीएनएल डेबिट बैलेंस, वही तो पीएनएल को क्रेडिट करके खत्म कर दिया ना बेटा, डेबिट था क्रेडिट किया खत्म कर दिया, डेफर्ड रेवेन्यू डेबिट था उसको क्रेडिट किया खत्म कर दिया बेटा, यही तो चीज हम कर रहे हैं। <coughs> ठीक है, हाँ जी, क्या ये बात समझ आई अभी तक? यस सर, यहां तक समझ आ गया। अब क्या होता है बेटा, अब क्या होता है, ध्यान से समझिए कुछ चीजों को। अब हमारे पास इंटेंजिबल एसेट्स भी दिए होते हैं वैसे बैलेंस शीट में, it may be written off by giving a note. No यहां ऐसा क्यों लिख रहा हूं मैं बेटा, मैक्सिमम क्वेश्चंस में आप देखेंगे इंटेंजिबल एसेट, बेटा रेपुटेशन की क्या वैल्यू है इस समय, कंपनी बंद होने के कगार पे, कोई फॉर्मूला फॉर्मूला बनाया होगा, यहां कंपनी चल नहीं रही है, क्या उनकी कोई वर्थ है आज की डेट में, क्या उनकी कोई वर्थ है? मैक्सिमम क्वेश्चन बेटा क्वेश्चन आपको खुद बता देगा इन्हें राइट ऑफ कर दो, या अगर कई बार ट्रेडमार्क पेटेंट की वैल्यू खुद बोल देगा कम कर दो, तो उस केस के अंदर हम वैसे कर देंगे। पर अगर क्वेश्चन साइलेंट होता है तो आपकी प्योर एजम्पशन है कि आप राइट ऑफ करो या ना करो। यहां पे लॉसेस को तो बेटा करना ही करना है अगर क्वेश्चन साइलेंट है। इनटेंजिबल एसेट्स के आगे मैंने वर्ड लिखा है मे, इन्हें राइट ऑफ करा जा सकता है डिपेंडिंग आप क्या एजम्पशन लेते हो। 99% क्वेश्चन में क्वेश्चन बताएगा क्या करना है, ये सिर्फ 1% के लिए बात हो रही है, तो क्या करना है, क्योंकि उनकी भी कोई वैल्यू नहीं है। तो जब आप राइट ऑफ करते हो तो आप एंट्री तो बेटा यही डालोगे, उनका डेबिट बैलेंस होता है तो capital reduction to intangible assets. तो आप जो भी एजम्पशन लेंगे उसको लिख दे कि हमने अपने पास राइट ऑफ करा है कि नहीं करा। इसमें वैसे मैं एक एडवाइस करता हूं छोटा सा, अगर गुडविल है तो उसे तो राइट ऑफ कर देना, क्योंकि रेपुटेशन की क्या वैल्यू आज की डेट में, भाई बिजनेस बंद होने के बाद पे इतने तो नुकसान चल रहे हैं। पर पेटेंट ट्रेडमार्क कॉपीराइट देखो हो सकते हैं तो रजिस्टर्ड वाली चीजें, तो ये हो सकता है कि चीजें आपके पास पड़ी हो तो इनकी कुछ वैल्यू हो सकते हैं, तो इन्हें शायद राइट ऑफ आप ना भी करो। Now that's pure assumption on your part, ठीक है। इंस्टीट्यूट ने इसके बारे में कुछ लिखा नहीं है, वैसे 99% क्वेश्चन तो क्वेश्चन बता देगा भाई, अगर बता दिया राइट ऑफ कर दो तो कर दो, नहीं बताया तो मत करो, जैसे क्वेश्चन ने लिखा है। बट मैं आपके साथ बात कर रहा हूं, अगर क्वेश्चन साइलेंट होता है तो उस केस के अंदर it depends entirely on the assumption taken by you. Prefer goodwill write off कर दो, फॉर अदर एसेट्स उसे राइट ऑफ ना करो, that is a preferred assumption for that. फिर सब कुछ करने के बाद बेटा हम कैपिटल रिडक्शन अकाउंट को क्लोज करते हैं।
क्लोज करते हैं। इन आइडियल सिनेरियो मैंने जैसे जब एग्जांपल लिया था आपके सामने कि मैं लॉसेस को राइट ऑफ कर रहा हूं, थोड़ा थोड़ा सबसे कहा क्लेम छोड़ो। सो एक मोस्ट आइडियल सिनेरियो में बेटा कैपिटल रिडक्शन अकाउंट का बैलेंस जीरो होना चाहिए, ताकि it's was a most appropriate scheme कि जितने नुकसान थे उतना हमने रिडक्शंस कर ली, वो एक अप्रोप्रिएट है कि जीरो बैलेंस है, बट बैलेंस आ सकता है। अब कैपिटल रिडक्शन में अगर क्रेडिट बैलेंस आता है, क्रेडिट बैलेंस का मतलब बेटा फायदा, उसमें फायदा दिख रहा है, तो बेटा ये कैपिटल नेचर का प्रॉफिट है, रेवेन्यू नहीं है। यहां पे आपने अपनी शेयर कैपिटल्स वगैरह को कम कर दिया, आपने अपने एसेट्स वगैरह की वैल्यू को बढ़ाया, कम किया, जो भी है। So that's a capital nature profit. और कैपिटल नेचर का प्रॉफिट कहां जाता है माय डियर स्टूडेंट्स, कहां लेके जाते हो? सर हम तो लेके जाते हैं कैपिटल रिजर्व में। तो बेटा वहीं जाना है ये भी इस चैप्टर के अंदर। तो कैपिटल रिडक्शन का बैलेंस अगर क्रेडिट था तो उसे ट्रांसफर कर देंगे बेटा कैपिटल रिजर्व में, तो उसको किया डेबिट और ले गए कैपिटल रिजर्व में, फायदा है ना, और कैपिटल प्रॉफिट है, और कैपिटल प्रॉफिट कहां जाता है? कैपिटल रिजर्व में, तो उसे वहां ले जाओ। पर सर अगर डेबिट आ गया, असंभव, असंभव। क्यों सर ऐसा क्यों कह रहे हो? बेटा स्कीम का मकसद है लॉसेस को राइट ऑफ करना। स्कीम के अंत में भी क्या लॉसेस ही दिखेंगे? फिर ऐसी स्कीम तो बेटा कोर्ट ने भी पास नहीं करी होगी। कोर्ट कैसे पास कर देगा ऐसी स्कीम जहां पे अंत में भी बेटा आपके पास जो लॉस ही दिखेगा? Is it possible? Sir ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। पर इसमें यह चीज जरूर है, ये चीज जरूर है, ऐसा हो सकता है कि आपकी बैलेंस शीट में पहले से कोई कैपिटल रिजर्व बाय चांस दिख रहा हो, कोई सिक्योरिटी प्रीमियम दिख रहा हो, तो वो स्कीम के समय तो उसे कंसीडर किया गया होगा क्योंकि वो फायदे दिख रहे हैं अभी, तो हम उन्हें इस्तेमाल करके कैपिटल रिडक्शन को खत्म कर देते हैं, उन्हें इस्तेमाल करके कैपिटल रिडक्शन को खत्म कर देते हैं अगर उसका डेबिट आ रहा है, क्योंकि उन्हें स्कीम के समय तो लिया होगा ना कि ये तो पहले से ही फायदा पड़ा है। सो हमने यहाँ पे वही एंट्री डाल दी। हम क्या एंट्री डालेंगे बेटा? कैपिटल रिजर्व अकाउंट डेबिट, ये है जो पहले से दिख रहे होंगे, सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट डेबिट। बेटा फर्स्ट लेक्चर होता है ना तो कई बार कुछ चीजें ऐसी लगती है जो कई बार ऐसे लगता है थोड़ी सी ना अटपटी सी लग रही है, मतलब वहां हल्का सा माइंड के अंदर डाउट सा लग रहा है। तो बेटा कोई दिक्कत नहीं, स्टेबल होने में, स्टेबलाइज होने में बेटा समय लगता है हल्का सा किसी चीज को, वो बार बार बताऊंगा ना दिमाग में सेटल हो जाएगा, लॉजिक तो साथ साथ बताते चल रहा हूं। फिर जनरल रिजर्व, सारी चीजें आगे सेशंस में रिवाइज करेंगे तो घबराना नहीं है। टू कैपिटल रिडक्शन, तो हम ये पहले के जो रिजर्व्स अगर बाय चांस दिख रहे हैं तो उनसे राइट ऑफ कर देंगे। बेटा ऐसा हो नहीं सकता कि रिजर्व्स भी ना हो पहले से ही और कैपिटल रिडक्शन का डेबिट आ जाए। स्कीम का मकसद है नुकसानों को राइट ऑफ करना, अंत में नुकसान कैसे आ जाएगा, पॉसिबल ही नहीं है। मैंने क्या बोला, असंभव, ऐसा पॉसिबल नहीं है। हाइपोथेटिकली भी मत लेने बैठ जाना। बच्चे बोलते हैं सर हाइपोथेटिकली बता दो। बेटा अगर आपने आंसर ही सुनना है मेरे से, सुनना ही चाहते हो कि सर कुछ तो बोल दो, ऐसे क्यों कह रहे हो, तो बेटा गुडविल में डाल देना, और क्या करूंगा। जैसे कैपिटल प्रॉफिट्स को कैपिटल रिजर्व में डालते हो, नुकसान आ रहा है गुडविल में डाल दो, जो आप बोलते हो जनरली। बट ऐसा पॉसिबल नहीं है, mark my words, because the main purpose of the scheme is to write off the losses. At the end of the day आपके पास जो है ये लॉसेस जो नहीं आ सकता अंत में रिजर्व्स यूज कर लेंगे। पुरंजय बेटा reserve means all including statutory, पर स्टैट्यूटरी को आप टच नहीं करेंगे, वो तो लीगल रिक्वायरमेंट के हिसाब से, बाकी कोर्ट की परमिशन के हिसाब से होगा तो उसे भी यूज कर लोगे अगर कोई और नहीं है तो, क्योंकि यहां तो कोर्ट की परमिशन चाहिए, तो ऑब्वियसली वो आपको क्वेश्चन बता देगा कि यूज स्टैट्यूटरी रिजर्व। बाकी देखो इस चैप्टर में कभी स्टैट्यूटरी रिजर्व का नाम देखने को नहीं मिलेगा, वो depend obviously chapter to chapter, but since आपका पॉइंट वैलिड है, ऐसा तो है नहीं कि नहीं हो सकता, तो उस केस के अंदर will depend on the permission of the court, ठीक है। यस माय डियर स्टूडेंट्स। अच्छा जी, अब यहां पे एक छोटी सी चीज आती है, कहते हैं कुछ चीजों का ध्यान रखना। क्या कहते हैं, फिक्स एसेट्स के केस में जितना अमाउंट राइट ऑफ करते हो ना स्कीम के अंदर, उतना आपको पांच सालों तक दिखाना होता है। प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू थी पांच लाख, उसे लेके आगे चार लाख पे एक लाख कम कर दिया। कह रहे पांच सालों तक दिखाना है, स्कीम के अंदर एक लाख कम किया, लिखना है minus write off under the scheme कि एक लाख कम किया स्कीम के अंदर, ठीक है। दूसरा बड़ा अहम वर्ड है, समझो बात को समझो, क्या बैलेंस शीट थी एक्स लिमिटेड की इकतीस मार्च को, और अगले ही दिन उसकी रूपरेखा बदल गई, लॉसेस गायब। पहले लॉसेस दिख रहे थे, एक दिन बाद लॉसेस गायब, देखने वाला भी बेचारा परेशान हैरान, क्या कंपनी है, कोई लॉस ही नहीं है। कुछ दिन तक तो सुनने को आ रहा था इस कंपनी के बहुत भारी मात्रा में लॉसेस चल रहे हैं, और आज इनकी बैलेंस शीट में कोई लॉस ही नहीं है, तो इन्होंने कोई विंडो ड्रेसिंग तो नहीं कर दी, पता नहीं कौन सी जादुई इन्होंने एंट्रीज डाली जिससे कि इनके लॉसेस गायब हो गए। तो बेटा जो यूजर है उसे तो एक गलतफहमी हो जाएगी ना, तो उसे पता होना चाहिए ना आपने स्कीम पास करी। समझो मेरी बात को, अब आपकी बैलेंस शीट से लॉसेस एकदम से गायब हो गए तो बेटा लोगों को तो सब कुछ अच्छा अच्छा दिखना शुरू हो गया। तो यहां पे आपके पास क्या कहा जाता है, कहता है कि ऐसा करिए, ऐसा करिए, जो बैलेंस शीट है ना उसमें नेम ऑफ कंपनी के बाद वर्ड्स एंड रिड्यूस लिखना है, शुड बी एडेड ओनली, वैसे तो अगर कोर्ट बोले, Should be added only if अगर कोर्ट बोले, पर हम अपने क्वेश्चंस में हमेशा डालते हैं। जब भी हम बैलेंस शीट बनाएंगे क्वेश्चन के अंत में तो हम लास्ट में एंड रिड्यूस जरूर लिखेंगे अपने पास। वैसे लीगल रिक्वायरमेंट है तभी लिखना होता है अगर कोर्ट बोलता है, और ऑब्वियसली उसके लिखने से क्या पता चल रहा है, हाँ ये कंपनी ने रिडक्शन की स्कीम पास करी थी, ये इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन की स्कीम करके आई है, कोर्ट से अप्रूवल लेके आई है, ताकि लोगों को पता तो चले पहले बहुत हालत खराब थी, ठीक है। हाँ बेटा शेयर मार्केट में फर्क पड़ेगा, उस कंपनी का तो दिवाला निकला हुआ ही था अच्छा खासा, समझो खराब तरीके से तो चल ही रही थी कंपनी, पर अब रिवाइव करेगी धीरे धीरे, तो नए सिरे से शुरू करेंगे ना हम, फिर से मेहनत करेंगे, तो पुराने पापों को किया खत्म, अब नए सिरे से नए तरीके से नए जोश के साथ हम फिर से काम करना शुरू करेंगे, ठीक है ना। या तो एक तरीका क्या था, कंपनी को करो बंद, नई कंपनी खोल लो, या किसी और कंपनी को कह दो कि भैया वो हमें खरीद ले, तो वो तो हमने amalgamation में सीख लिया। या हम खुद इसी कंपनी के साथ चलेंगे, क्योंकि पंडित जी ने क्या बोला है, कंपनी का नाम बहुत शुभ है, चलाते चलो, तो हम लगे पड़े हैं, तो इसी कंपनी पे हम लगे रहेंगे। उन्होंने कहा इस कंपनी को बंद मत करना, ठीक है, तो हम इसलिए इस कंपनी में इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन की स्कीम बात कर रहे हैं, ठीक है बात। सो ये आपके पास चीज आ रही है हमारी। तो अब यहां पे बेटा जो अगली चीज आती है, अगली चीज जो आती है तो ये आती है, जब हम अपना कंपनी लॉ पढ़ते हैं, जब हम अपना कंपनी लॉ पढ़ते हैं तो वहां पर कुछ मेथड्स दिए इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के, जो कि कंपनी लॉ तो ये कहता है किसी भी प्रकार का बदलाव आपकी शेयर कैपिटल में होना, आपके राइट्स चेंज होना, तो वो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन ही है। किसी भी प्रकार का बदलाव होना, इवन आपने शेयर्स फ्रेश इशू करे वो भी आ जाता है इसमें। तो मैं उस चीजों पे जाने लगा हूं, पर मेरे उस चैप्टर के इस मकसद को समझना कि जो मैं अपने पास आऊंगा, क्योंकि मेन चैप्टर की जो इंटेंशन है वो लॉसेस को राइट ऑफ करना। ऐसा जरूरी नहीं है कि जो अब मैं बात करने जाऊंगा उससे कोई लॉसेस राइट ऑफ हो जाएंगे। वो सिर्फ इसलिए अब बात करने जा रहा हूं क्योंकि आपके पास जब कंपनी लॉ पढ़ते हैं तो वहां पे आपके पास जो सेक्शंस दिए गए हैं वहां पे आपके पास ये बात कही गई है, ठीक है ना, कि हमारे पास कुछ तरीके हैं इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के। Yes, Kunal sir is also here, so Kunal sir भी बता रहे हैं कंपनी लॉ, हाँ, तो वो आपके पास चीज सिखाई जाती है। सो कुणाल सर बताते हैं आपको, सिखाते हैं कंपनी लॉ के अंदर में। हाँ, तो बेटा हम इसके अंदर क्या चीज बात कर रहे हैं, alteration of share capital, variation of share holder right, compromise, arrangement, reduction, अलग अलग चीजें आती है बेटा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले बदलाव आता है बेटा, चीज आती है मेरा शेयर कैपिटल में आपके पास जो आ रहा है बदलाव, शेयर कैपिटल में आ रहा है बदलाव। हाँ सर की एंट्री बिल्कुल सही टाइम पे हुई। हाँ जब मैं बात छेड़ रहा था कंपनी लॉ की तभी सर आ गए थे। यस, तो अगर बेटा आपके पास शेयर कैपिटल में अब अलग अलग प्रकार दिए यहाँ पे, ऑल्टरेशन का मतलब है बदलाव होना शेयर कैपिटल में किसी भी प्रकार से। तो सबसे पहले है शेयर कैपिटल में इंक्रीज होना, शेयर कैपिटल में इंक्रीज होना, वो कैसे? नॉर्मल फ्रेश इशू शेयर्स का। तो बेटा एक्स लिमिटेड ने टेन थाउजेंड शेयर इशू करे दस वाले पार पे, क्या एंट्री होती है सर? ये एंट्री तो ना हमें बचपन में सिखाई जाती है। हमारा जब अकाउंट्स का बचपन हुआ था तो जब शेयर्स का चैप्टर किया था स्टार्टिंग में सिखाई गई थी हमें ये एंट्री। तो बेटा क्या एंट्री डालते हो शेयर्स की? यस, तो bank account debit to equity share capital, bank account debit to equity share capital account, share capital में बदलाव होना। हाँ तो yes yes, good evening sir, Kunal sir, very very good evening. Yes, bank to share capital कितने से आएगी बेटा एंट्री? सर टेन थाउजेंड इंटू टेन, इसमें क्या पूछने वाली बात है, वन लाख रुपीज से। टेन थाउजेंड इंटू टेन, वन लाख रुपीज से एंट्री आ जाएगी। बस बिल्कुल आसान सी चीज है। यस सर, देखिए कितना आसान है। अब यहां पे शेयर कैपिटल में बदलाव हो रहा है, देखिए क्या इससे रिडक्शन की स्कीम पास होगी? नहीं बेटा, वो तो शेयर कैपिटल शेयर होल्डर्स को बोलना पड़ेगा थोड़ा पैसा छोड़ो, उस पर बाद में आता हूं। जो पहले बात करी थी, ये तो सिर्फ एक मेथड दिए हुए हमें आईआर के Internal Reconstruction, तो उसमें एक चेंज आ रहा है, हम चेंज की बात कर रहे हैं, किसी भी प्रकार का चेंज। तो कई बार क्वेश्चन में ये एंट्रीज भी पूछी जाती है, इसलिए इसको भी करना जरूरी है, ठीक है। फिर अगली चीज आ रही है consolidation of shares. Consolidation of shares, consolidation का मतलब क्या होता है बेटा? हमने क्या किया, हर पर्सन को जिसके पास दस शेयर्स है, दस दस रुपए वाले, उसको एक शेयर दे दिया सौ रुपए वाला। कंसोलिडेट, इकट्ठे कर दिया, इकट्ठे कर दिया। हमारे इससे नंबर ऑफ शेयर्स कम हो जाएंगे, हमने कंसोलिडेशन कर दी बेटा। तो यहां पर आपके पास क्या होगा, मान लीजिए एक्स लिमिटेड के दस हजार इक्विटी शेयर है दस वाले, उन्होंने कन्वर्ट कर दिया share capital into shares of hundred each. तो हुआ क्या, पहले दस हजार शेयर थे बेटा दस वाले, बताओ कितने शेयर सौ वाले? हर पर्सन जिसके पास, जिसके पास दस शेयर थे दस दस वाले, उसको एक शेयर दे दिया सौ वाला, तो कितने शेयर सर कम हो जाएंगे, हजार रह जाएंगे। कितने हो जाएंगे? हजार रह जाएंगे, वन थाउजेंड। तो आपके पास पहले भी कैपिटल वन लाख थी, अभी भी कैपिटल वन लाख है, पहले भी कैपिटल वन लाख थी, अभी भी कैपिटल बेटा वन लाख ही है, आप चेक करिए। यस सर, बिल्कुल सेम ही तो है कैपिटल आपके पास। अब सर क्या एंट्री डालेंगे बेटा? सोचते हैं क्या एंट्री डालेंगे। सर पहले वाली कैपिटल कर दी हमने खत्म, पहले वाली कैपिटल कर दी हमने खत्म, तो इक्विटी शेयर कैपिटल क्या करेंगे बेटा? डेबिट करेंगे हम अपने पास। हाँ जी, इक्विटी शेयर कैपिटल हम क्या करेंगे अपने पास? डेबिट करेंगे बेटा। तो फिर इक्विटी शेयर कैपिटल ही क्या क्रेडिट करोगे? सोचो, इक्विटी शेयर कैपिटल ही डेबिट और इक्विटी शेयर कैपिटल ही क्रेडिट माय डियर स्टूडेंट्स। तो क्या एंट्री डलनी चाहिए आपके पास? तो हम बोल रहे हैं equity share capital debit to equity share capital credit. बहुत देरी सर, ऐसी एंट्री तो आज तक नहीं देखी हमने। सेम अकाउंट कभी डेबिट क्रेडिट करा ही नहीं, कैपिटल ही पहले थी आपके पास, अभी भी कैपिटल ही है वन लाख की। सर ये कैसी एंट्री है बेटा? पुरानी गई नहीं आई, एंट्री मत डालो सर, पर एंट्री डालनी चाहिए। तो इसे कैसे बाइफर्केट करें सर? इसमें पता है क्या करना चाहिए आपके पास बेटा? हम इसको डिस्टिंग्विश कैसे करते हैं, क्योंकि आप ऐसे लिखोगे वो गलत है। सेम अकाउंट डेबिट क्रेडिट, हम इसे डिस्टिंग्विश कैसे करते हैं? पुराने वाले को कर दोगे बेटा ओल्ड फेस वैल्यू को डेबिट और नई वाली फेस वैल्यू को कर दोगे बेटा क्रेडिट। क्या करना है आपने? पुरानी वाली फेस वैल्यू वो खत्म हो गई, दस दस रुपए वाले खत्म, सौ रुपए वाला दे दिया। तो that makes a distinguishment in your entry कि पहले शेयर दस रुपए का था, अब दस के बदले एक शेयर दे दिया सौ वाला। तो वो आपके पास क्या करा, पुरानी फेस वैल्यू, हमेशा याद रखना, पुरानी फेस वैल्यू को डेबिट, नई वाली क्रेडिट होगी, क्योंकि शेयर कैपिटल का तो क्रेडिट बैलेंस है। तो पुरानी वाली को खत्म करने के लिए डेबिट कर दिया पुरानी को, अब दस रुपए वाली नहीं रही, अब सौ रुपए वाली हो गई। इसी का उल्टा, इसी का उल्टा बेटा क्या होता है? सब डिवीजन, तोड़ देना, उल्टा। एक शेयर सौ रुपए का है, हमने कहा लो दस शेयर दस दस वाले ले लो, एक शेयर सौ का है उसके बदले दस शेयर दस दस वाले ले लो। सर ये तो बड़ी आसान बात होगी, ये तो खेल हो रहा है। हाँ खेल ही तो हो रहा है। एक्स लिमिटेड के पास हजार इक्विटी शेयर है सौ वाले, कन्वर्ट कर दिया share capital into shares of ten each. तो बेटा पहले कितने शेयर थे? हजार शेयर थे सौ वाले, हंड्रेड वाले, और अब आपके पास कितने शेयर हो जाएंगे बेटा दस दस के हिसाब से? सर टेन थाउजेंड शेयर हो जाएंगे दस वाले, विच इज वन लाख। कितनी आसान बात है। तो देखिए एंट्री क्या बनी सर? एंट्री बनी इक्विटी शेयर कैपिटल पुराने वाली अब hundred to equity share capital नई वाली 10 with amount of 1 lakh, with amount of 1 lakh, बात ही खत्म। कितनी आसान एंट्री। सो सब डिवीजन को वैसे बोल रहा हूं बेटा, हम स्प्लिट अप भी बोलते हैं सब डिवीजन को बेटा, हम स्प्लिट अप भी बोलते हैं। जब आप पढ़ते हैं अपने पास सब डिवीजन को हम स्प्लिट अप भी बोलते हैं, ठीक है ना, तोड़ देना, तोड़ देना, ठीक है। अगली एक इसी में चीज आती है, यहां पे किसी से कोई रिडक्शन नहीं हो रही, मैंने पहले बोला है, यहां हम शेयर होल्डर से अभी कम करने को नहीं कह रहे, वो बाद में बात दोबारा करूंगा डिटेल में। यहां तो जनरल चेंज हो रहा है बस शेयर कैपिटल में, फ्रेश शेयर्स करे, तोड़ दिया, इकट्ठे कर दिया, वो बात है। अगले वाला भी आपके पास लिखा हुआ है इसलिए हम पढ़ रहे हैं, और इससे रिलेटेड एक छोटा सा क्वेश्चन भी कर लेंगे जो इंस्टीट्यूट ने दिया हुआ है। हाँ जी, बढ़ गया शेयर तो फिर इशू करते क्या सर? मतलब बेटा समझ नहीं आई आपका बेटा टीएचबी बेटा आपका डाउट जो आप पूछना चाहते हैं। Conversion of shares into stock, conversion of shares into stock, उसका मतलब बेटा ये स्टॉक आपका इन्वेंट्री नहीं है, don't take it that way कि जो आपका इन्वेंट्री स्टॉक होता है दूसरा स्टॉक है। कंपनी लॉ बेटा ये कहता है कि जो फुल्ली पेड अप शेयर्स होते हैं, फुल्ली पेड अप शेयर्स, उन्हें कन्वर्ट करा जा सकता है इनटू स्टॉक। और स्टॉक का मतलब होता है बेटा एक लॉट, स्टॉक का मतलब होता है लॉट। हम नॉर्मल कोर्स में, हम नॉर्मल कोर्स के अंदर, ये कंपनी लॉ की अगेन बात हो रही है, हम अपने पास शेयर्स को फ्रैक्शन में डील नहीं कर सकते, पर अगर हम उसे स्टॉक में कन्वर्ट कर सकते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं, तो बेटा हम उसे फ्रैक्शन में डील कर सकते हैं। तो हमने उसको लॉट को इकट्ठे अपने पास एक स्टॉक के नाम से कर दिया, जिससे कल को हम उसे फ्रैक्शंस में भी डील कर सकते हैं, अलग अलग मल्टीपल्स में चलाते हैं हम अपने पास। तो वो एक चीज है जो कंपनी लॉ में परमिट करता है only with respect to the fully paid up share बेटा, ठीक है। तो यहां पर हमारी एंट्री कैसे आती है, बड़ी आसान सी एंट्री है। दस हजार इक्विटी शेयर है, दस वाले कन्वर्ट कर दिया शेयर कैपिटल को इक्विटी स्टॉक में, तो बड़ी आसान एंट्री आ गई। क्या एंट्री आ गई देखो, इक्विटी शेयर कैपिटल आपकी खत्म होगी, अब उसकी जगह इक्विटी स्टॉक आ गया, तो एंट्री क्या बनी, इक्विटी शेयर कैपिटल, किताबों में अब इक्विटी स्टॉक के नाम से दिखेगा, to equity stock account, to equity stock account, दस हजार इंटू दस एक लाख। और इसी का उल्टा क्या है देखिए अगले वाला, conversion of stock into shares, एक लाख का इक्विटी स्टॉक है उसे कन्वर्ट कर दिया into share capital of ten each, reverse मार दिया, तो उल्टी एंट्री डाल दो। अब स्टॉक कम खत्म करने के लिए जो दिख रहा है अकाउंट उसको डेबिट कर दिया, तो equity stock account debit to equity share capital.
वन लाख। तो बेटा बड़ा ही आसान चीज थी, जैसे मैंने बोला स्टॉक में कन्वर्ट करना और रिवर्स करना, ये दोनों बड़े आसान थे। सब डिवीजन कंसोलिडेशन स्टॉक वाला करना और रिवर्स करना। क्वेश्चन अभी स्टडी मटेरियल में दिए हुए बेटा एक एक दो दो, तो वो मैं आपके पास अभी करा दूंगा, डोंट वरी। हाँ बेटा अभी मैंने बोला शेयर इज अ नॉर्मल, आपके पास वो आपके पास partly paid up fully paid up जैसे मर्जी रखो। स्टॉक आपके पास क्या होता है, सिर्फ फुली पेड अप शेयर्स को आप स्टॉक में कन्वर्ट कर सकते हैं। कंपनी लॉ में आप चीज पढ़ते हैं, हम तो यहाँ पे अकाउंटिंग एंट्री सिर्फ डालनी है हमने और कुछ नहीं करना, ठीक है। और जो अगली चीज है, शेयर्स को आप फ्रैक्शंस में डील नहीं कर सकते, पर अगर आप अपने उसको लॉट बोला जाता है, अगर उसे स्टॉक में कन्वर्ट कर दे तो उसे फ्रैक्शंस में भी डील किया जा सकता है। That is the main difference बेटा। यस, ये आपके पास वो वाला नहीं है। यस टीएचपी बेटा मैंने जैसे बोला ये जो चीजें हैं Internal Reconstruction की, ये नुकसानों से रिलेटेड नहीं है बेटा। ये सिर्फ कंपनी लॉ में जो आपको मेथड दिए हुए Internal Reconstruction के, उसमें एक प्रकार है ऑल्टरेशन ऑफ शेयर कैपिटल, किसी भी प्रकार का बदलाव। तो इसमें कहीं कोई लॉसेस में फर्क नहीं पड़ रहा, प्लीज अंडरस्टैंड। ये एक जनरल मैं चीज बता रहा हूं क्योंकि क्वेश्चन आपसे इसकी भी अकाउंटिंग एंट्री मांगता है। जो हमारा चैप्टर का वाइडर नेम, वाइडर मेन मकसद है वो तो यही है, लॉसेस को राइट ऑफ करना। पर जब हम कंपनी लॉ पढ़ते हैं वो कहते हैं किसी भी प्रकार का बदलाव होना, तो शेयर कैपिटल में चेंज होना, ऑल्टरेशन होना, अपने आप में वो Internal Reconstruction में कवर होता है। तो हम उसकी प्रकार पढ़ता रहा हूं आप लोगों को कि वो कैसे कैसे होता है। तो इससे कोई लॉसेज वाला नहीं आ रही है, जनरल रूटीन की एक्टिविटीज है। इट इज नॉट कि लॉसेज होंगे तो ही आप ऐसा करोगे सब डिवीजन स्टॉक में, नो, ये जनरल रूटीन चीजें है, जनरल रूटीन चीजें है, ठीक है, ठीक है बेटा। देन ये बेटा इन्वेंट्री नहीं है आपके पास, नॉर्मल स्टॉक की बात हो रही है, लॉट की बात हो रही है। लॉट का मतलब इकट्ठे में डील करना, इकट्ठे में। अब अलग अलग टुकड़े नहीं है शेयर्स के, अब इकट्ठे में एक ही है वो, अब वो एक ही है आपके पास, ठीक है। फिर अगली चीज आ रही है बेटा cancelling the unissued shares. Cancelling the unissued shares का मतलब क्या हुआ बेटा, बात समझिए। हमारी कंपनी की ऑथराइज कैपिटल है दस लाख शेयर्स और हमने आज तक इशू किए हुए हैं तीन लाख शेयर्स। इशू तीन लाख किए हुए, ऑथराइज दस लाख है। मैं अपनी ऑथराइज कैपिटल को दस लाख से हटा के पांच लाख पे लेके आ रहा हूं, क्योंकि मैं कहता हूं मैंने तो कभी शेयर्स इशू करने ही नहीं, मैं ऑथराइज इतनी ज्यादा क्यों रखूं, मैं ऑथराइज अपनी पांच लाख पे लेके आ रहा हूं। जो शेयर्स अब तक इशू ही नहीं करे मतलब जो ऑथोराइज में है आपके पास, आपने ले रखी है परमिशन अपने पास, आप कर सकते हैं, पर आप उनको कैंसिल कर रहे हैं, तो क्या इसकी कोई एंट्री डलनी चाहिए, बताएंगे मुझे। सर ये तो सिर्फ डिस्क्लोजर में होता है ऑथोराइज, तो वहां कम करके लिख देंगे बस। हमारी किताबों में तो इशूड वाली कैपिटल ही दिख रही होगी ना, तो ये तो इसकी कोई अकाउंटिंग एंट्री आएगी ही नहीं ऑब्वियसली बेटा, इसकी क्यों अकाउंटिंग एंट्री आएगी? तो in this case no accounting entry is pass, authorise capital कम हो जाएगी by the amount of unissued shares now cancelled. तो हमारी सिर्फ क्या होगी, आपके पास ऑथोराइज कैपिटल बेटा कम हो जानी है, अब वो पांच लाख पे दिखनी शुरू हो जाएगी, बात ही खत्म हो गई, बात ही आपके पास खत्म हो गई। तो सिंपली वेरी इजी बात कि कोई एंट्री नहीं डलेगी आपके पास इस केस में। ये था हमारे पास जब हम लॉ पढ़ते हैं कि बदलाव शेयर कैपिटल में होना। दूसरा आता है बेटा, कह रहे शेयर होल्डर के राइट्स में भी आपके पास चेंज हो सकता है। हाँ वो बेटा कंपनी लॉ की लीगल प्रोविजंस आपको फुलफिल करनी होती है, आपकी वहां पे लीगल प्रोविजन जो भी कंपनी लॉ की लिखी हुई आपने आरओसी के साथ बात करनी है, वो सारी आप जो भी चीजें वो कंपनी लॉ में पढ़ते हैं कहां कहां पे, पर हमारे लिए यहाँ पे किताबों में एंट्री आएगी अगर आपके पास ऑथराइज आपके पास चेंज होगी, द आंसर इज नो. ठीक है, फिर variation of share holders right का मतलब क्या है, आपके राइट्स जो है शेयर होल्डर के आप उसे चेंज करें। लाइक प्रेफरेंस शेयर्स वालों को पहले पंद्रह परसेंट वाले प्रेफरेंस शेयर्स दे रखे थे, अब उनको हमने कहा आपको बारह परसेंट वाले दे रहे हैं, तो उनका राइट चेंज हो गया। कैसे? पहले उनका हक पंद्रह परसेंट डिविडेंड का था, अब उनका हक बारह परसेंट डिविडेंड का है, तो हम राइट चेंज कर रहे हैं जो शेयर होल्डर का है। ठीक है ना, तो एग्जाम्पल के तौर पे हजार टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर से हंड्रेड वाले प्रेफरेंस शेयर्स की मीटिंग हुई और उसमें डिसाइड किया कि अब डिविडेंड का रेट नौ परसेंट पे ले जाएंगे, तो पहले दस वाले थे अब नौ वाले हैं। तो बेटा क्या अकाउंटिंग एंट्री डलेगी यहां पे? आपके पास उनका हक चेंज किया, अभी भी कैपिटल एक लाख ही आएगी, तो हम एंट्री डालेंगे बेटा ओल्ड वाली अब खत्म हो जानी है, तो ten percent preference share capital debit to nine percent preference share capital, so that comes out to one lakh. Ten percent to nine percent. तो देखिए पुरानी वाली खत्म हो गई, अब उसकी जगह नाइन परसेंट वाले आ गए। इससे क्या हो गया, अब कल को आने वाले टाइम में मेरी उनकी तरफ लायबिलिटी कितने की होगी, नौ परसेंट होगी। कह रहे ये भी एक Internal Reconstruction का ही प्रकार है, यहां पे भी आपने चेंज करे, एटलीस्ट राइट्स तो चेंज करे ना। अगेन अभी इनसे कोई रिडक्शन नहीं आ रही, आप ऐसे करने से लॉसेस को नहीं राइट ऑफ कर सकते, उसके लिए तो आपको वेवर कराना पड़ेगा, उनसे कहना पड़ेगा अपने पैसे भूलो।
वो लॉसेज उससे राइट ऑफ होंगे। इनसे कोई कैपिटल रिडक्शन कोई आ रहा है अभी तक, अकाउंट यूज हो रहा है सर? कहां हो रहा है, अभी तक तो आपने यूज ही नहीं किया। तो ये सिर्फ जनरल बदलाव है, ये जनरल बदलाव है, इनसे कोई आपके पास बेटा लॉसेज नहीं राइट ऑफ हो सकते इन चीजों से। ये आपने सिर्फ राइट चेंज करे, कंसोलिडेशन स्प्लिट अप करा, स्टॉक में करा, स्टॉक से कन्वर्ट कर दिया, इनसे आपके पास वो नहीं है कि लॉसेज राइट ऑफ हो जाएंगे। उस पर हम आगे अपने पास बात करते हैं, ठीक है। देन अगला हमारे पास आज का ये अंतिम हम अपने पास बात करेंगे कॉम्प्रोमाइज ऑब्लिक अरेंजमेंट। यहां पे बेटा हम क्या करने जा रहे हैं, कॉम्प्रोमाइज करवा रहे हैं। अब यहां पे आपकी चीज आई, यहां पे हम स्पेसिफिकली बात करने जा रहे हैं कि जो बाहर के लोग हैं उनसे कहा कि आप थोड़ा अपना छोड़िए तो पैसा, थोड़ा सा तो छोड़िए, अब हम आपके लॉसेस को हम अपने राइट ऑफ करना चाहते हैं, आपको थोड़ा सा पैसा जो लगा पड़ा है उसे भूलना पड़ेगा। तो हाँ, यहां पे अब आपके पास आ रहा है कॉम्प्रोमाइज करवा रहे हैं हम अपने पास, ठीक है। तो मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे बैलेंस शीट में क्रेडिटर्स दिख रहे बेटा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड पे, they agree to reduce their claims to twenty percent, by नहीं है ध्यान से, टू ट्वेंटी परसेंट है, एंड हाफ द बैलेंस को सेटिस्फाई कर रहे हैं by issue of equity shares of ten each. तो एंट्री क्या डलेगी माय डियर स्टूडेंट, एंट्री क्या डलेगी सर? पहले तो देखिए क्रेडिटर्स फोर फिफ्टी के हैं, उन्हें अगर बीस परसेंट पे लेके आना है तो अस्सी परसेंट से कम करना पड़ेगा। तो फोर फिफ्टी इंटू एटी परसेंट कितना हो गया सर? थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड से कम करना पड़ेगा। तो सर कम करने के लिए एंट्री क्या आएगी बेटा? लायबिलिटी को कम करने के लिए डेबिट, तो क्रेडिटर्स अकाउंट डेबिट। अब जेन्युइनली उनसे बेटा रिडक्शन करवाई है, to capital reduction account three lakh sixty thousand. So now they are at twenty percent. Now वो किस पे आ गए? बीस प्रतिशत पे पहुंच गए। तो अब उनका बैलेंस कितना दिख रहा है सर? उनका बैलेंस जो दिख रहा है वो अब दिख रहा है ninety thousand, which is twenty percent पे वो आ गए। और हाफ द बैलेंस को इशू कर दिए इक्विटी शेयर्स, आधे वालों को, आधे वाले को इक्विटी शेयर्स दे दिए, तो वो भी आपके क्रेडिटर्स कम हो गए और उनको इक्विटी शेयर्स दे दिए। तो बेटा एंट्री क्या आएगी? क्रेडिटर कम करने के लिए debit to equity share capital which is with value of forty five thousand. Ten percent को, बिल्कुल सही बात है, सीधा बोल सकते थे टेन परसेंट सर, क्योंकि हंड्रेड में से एट्टी कम कर दिया, बीस परसेंट बचा, बीस परसेंट का आधा दस परसेंट। अब अगर मैं पूछूं बैलेंस शीट में क्रेडिटर्स कितने दिखेंगे, अभी भी बैलेंस शीट में बेटा क्रेडिटर्स बचे हुए दस परसेंट दिखेंगे, विच इज फोर्टी फाइव थाउजेंड।
पहले 80% से हमने कर दिया कम, ले आए 20 पे, और फिर आधों को जो 90 के थे आधों को हमने शेयर दे दिए, तो शेयर दे दिए हमने 45,000, तो बाकी आधे अभी भी बचे हुए हैं ना, बाकी आधे तो अभी भी बचे हुए हैं। यस सर, ये बात हमें क्लियर हुई। क्या यहां तक आप सभी को बेटा चीजें समझ आई आज जो हमने बात करी? बेटा कंटिन्यूएशन करेंगे, ऐसा नहीं है एक ही दिन में सब कुछ सीख लो, कल आके पहले इतने को रिवाइज कराऊंगा, अभी क्वेश्चंस तो करने हैं, जब तक कॉन्सेप्ट ही नहीं सीखोगे क्वेश्चन कैसे कर लोगे बेटा। तो अभी हमारे पास जो बात हो रही थी वो सिर्फ कॉन्सेप्ट पे लेके बात हो रही है, अभी तक कॉन्सेप्ट पे लेके बात हो रही है। Concept is the most important thing for any kind of a topic, ठीक है ना। उसके बाद धीरे धीरे हम अपने पास क्वेश्चंस को करते हैं, ठीक है ना। सो बेटा हम अपने पास आज के सेशन में हमने जो चीजें करी उसे कल आके रिवाइज कराऊंगा। आप अपने पास जो पढ़ाया उसे जरूर अपने एंड पे रिवाइज करें। हाँ, तो आप सभी बच्चों को इतना बोलूंगा, अगर आप सभी बच्चों ने अभी तक मुझे फॉलो बेटा नहीं किया है, नहीं किया है तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy पे बेटा, डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका बेटा लिंक गिवन है बेटा है। टुमारो टू लेक्चर सर, दो लेक्चर क्यों बेटा, कल एक लेक्चर ही होगा, वो तो आ, स्पेशल क्लास में एएस चल रही है वो अलग बात है। और दूसरी चीज है एक अलग से क्लास लेने की सोच रहा हूं, वो मैं किस चीज की, वो मैं अपने पास बेटा क्लास लूंगा आप लोगों के साथ regarding the preparation and the other thing, वो शेड्यूल कर लूंगा। तभी बोला Unacademy पे बेटा मुझे आप ऐप पे फॉलो कर लीजिए Unacademy पे, ताकि आपको उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी जैसे मैं स्पेशल क्लास लूंगा। वो आप लोगों के लिए होनी है कि दिसंबर तक के लिए तैयारी कैसे करनी है अब बचे हुए टाइम फ्रेम में, ठीक है। सो सो माय डियर स्टूडेंट्स, यहां पर स्टडी प्लान बिल्कुल, तो आज का सेशन हमारा बेटा यहां पर खत्म होता है। वैसे अटेंडेंस अपनी आज की लगा जाना, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों का आप शेयर करके उन्हें बता सकते हैं कि वो भी यहाँ पे मेरे साथ पढ़ने आ सकते हैं। एब्सोल्युटली बेटा फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई वो तो है ही नहीं। एंड आप सभी बच्चों का प्यार मेरे साथ बना हुआ है। एंड कभी भी आप बेटा सब्सक्रिप्शन लेते हैं, आपका कोई दोस्त सब्सक्रिप्शन लेता है तो आप मेरा कोड सी ए नितिन इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि आप लोगों को टेन परसेंट ऑफ मिल जाए। इन्हीं शब्दों के साथ बेटा, इन्हीं शब्दों के साथ हम आज के सेशन को बेटा यहीं पर खत्म करेंगे। माय डियर स्टूडेंट्स, आप लोग अपना सब ध्यान रखें students, take care and bye bye.